Blogger पर Pages kaise banaye. दोस्तों, अगर आपकी WEBSITE blogger पर है और आप चाहते हैं गूगल adsense के लिए अप्लाई करना, ऐसे में आपको अपनी blogger की WEBSITE पर term and condition, privacy policy, site map, about us और कॉन्टैक्ट अस, ये सभी पेज बना लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि गूगल adsense apply करने के लिए ये सभी पेज बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आपको नहीं पता है blogger पर पेज कैसे बनाते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं blogger में पेज कैसे बनाएं। दोस्तों, ये जो मेरी WEBSITE आप देख रहे हैं ये blogger पर है और यहाँ पर अगर मैं व्यू ब्लॉग पर क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर इस WEBSITE पर गूगल adsense अप्रूव्ड भी है। तो अगर आप भी चाहते हैं आपकी blogger की WEBSITE पर गूगल adsense approval मिल जाए, ऐसे में आपको about us, contact us, privacy policy और साइट मैप ये सभी पेज भी पेज बना लेना चाहिए। कैसे बनाएंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं blogger पर पेज कैसे बनाएं। तो सबसे पहले हम टर्म एंड कंडीशन वाला पेज बनाएंगे, तो हम इस WEBSITE के लिए नहीं बनाएंगे। यहाँ पर मेरी एक और WEBSITE है, यहाँ पर देखेंगे तो इस WEBSITE का नाम है Nadeem ji tutorial for beginner. तो इसी WEBSITE के लिए पेज बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कॉन्टैक्ट अस का केवल पेज बनाया हुआ है और कोई भी पेज नहीं बनाया हुआ होता। तो चलिए हम पेज बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम एक WEBSITE पर चलते हैं जिसका नाम है S E O tool tag dot com. दोस्तों, पेज बनाने के लिए आपको इस WEBSITE पर विजिट कर जाना जिसका नाम है S E O tool tag dot com और यहाँ पर भी लिखा हुआ है S E O tool tag dot com. तो दोस्तों, इसी WEBSITE पर आपको आ जाना है। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा टेस्ट कंटेंट टूल। तो अब आपको यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे। पहला है privacy policy जनरेटर, दूसरा है टर्म्स एंड कंडीशन, तीसरा है डिस्क्लेमर जनरेटर। तो दोस्तों, हम इन्हीं जनरेटर का यूज करके blogger के लिए पेज बनाएंगे। तो सबसे पहले हम privacy policy का पेज जनरेट करते हैं। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा और यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ privacy policy जनरेटर। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कंपनी नेम इंटर करना है, उसके बाद यहाँ पर WEBSITE यूआरएल इंटर करना है। तो दोस्तों, ये जो मेरी blogger की WEBSITE है इसका नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं, नाम है नदीम जी। तो हमें क्या करना है, अपनी WEBSITE का नाम कंपनी नेम में इंटर कर देना है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर कंपनी नेम में लिख देते हैं नदीम जी, क्योंकि मेरी WEBSITE का नाम यही है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर WEBSITE यूआरएल इंटर करना है। तो अब आपको यहाँ पर अपनी WEBSITE पर आ जाना है और यहाँ पर सर्च बार में जो यूआरएल है यहाँ पर आपको इसको कॉपी कर लेना है। WEBSITE यूआरएल में यहाँ पर यूआरएल कंट्रोल प्लस we से पेस्ट कर देना है और जनरेट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही जनरेट पर क्लिक करेंगे तो आप privacy policy का जो पेज है बनकर रेडी हो चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो कॉपी का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करके कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद दोबारा से हमें blogger में आ जाना है और यहाँ पर पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको पेज पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको न्यू पेज का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको टाइटल में privacy policy लिख देना है। तो हम यहाँ पर privacy पॉलिसी लिख देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो आपको पेंसिल आइकॉन जो दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और एच टी एम एल व्यू पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर जो कोडिंग दिख रहा है आपको इसको हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको क्या करना है, आपने जो यहाँ से कॉपी किया है इसको, अब आपको यहाँ पर blogger में इसको एच टी एम एल व्यू में पेस्ट कर देना है। तो हम इसको पेस्ट कर देते हैं। देना है। पेस्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर से आपको कोडिंग वाले आइकॉन पर क्लिक करना है और कंपोज व्यू पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं हमारे blogger के लिए privacy पॉलिसी का जो पेज है बहुत ही आसानी से बन चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर अगर आप सर डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, नहीं लिखना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक कर देंगे। पब्लिश पर क्लिक करने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं हमारी blogger की वेबसाइट के लिए privacy पॉलिसी का जो पेज है बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसको व्यू पर क्लिक करके व्यू करते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे blogger के लिए privacy पॉलिसी का जो पेज है कुछ इस तरह से रेडी हुआ है। तो दोस्तों अभी हमने blogger पर privacy पॉलिसी का पेज बना लिया है। अब हमें क्या करना है, दोबारा से blogger में आ जाना और यहाँ पर privacy पॉलिसी का पेज हमने बना लिया है। सेम अगर आपको और भी कोई पेज बनाना है तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आ जाना है एस टूल टैग पर आएंगे और यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन, डिस्क्लेमर, ये सारे पेज भी आपको यहाँ पर क्लिक करके बना लेना है। इस तरह से आप privacy पॉलिसी का पेज जनरेट किया, सेम आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन और डिस्क्लेमर का पेज भी आपको जनरेट करना है। उसके बाद दोस्तों अब हम आ जाते हैं यहाँ पर blogger में। Blogger में आने के बाद आपको कॉन्टैक्ट अस का पेज बनाना होगा। तो कॉन्टैक्ट अस का पेज आप यहाँ पर नहीं बना पाएंगे, तो इसके लिए हम चलते हैं यूट्यूब पर। यूट्यूब पर आने के बाद आपको यहाँ पर मेरे चैनल का नाम लिख देना है नदीम जी। तो नदीम जी लिखने के बाद आप सर्च कर दें। जैसे ही सर्च करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे चैनल का नाम आ चुका है। तो अब आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप प्ले लिस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। प्ले लिस्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर blogger ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर में आपको व्यू फुल प्ले लिस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको blogger से रिलेटेड यहाँ पर बहुत सारी वीडियो देखने को मिलेगी। तो अब आपको क्या करना है, स्क्रॉल करके नीचे आना है और आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एक वीडियो आपको मिल जाएगा contact us page kaise banaye blogger के लिए। तो आपको इस वीडियो को देख लेना है। इस तरह से आप blogger के लिए कॉन्टैक्ट अस का जो पेज है वह भी बना लेंगे। उसके बाद दोस्तों एक और पेज बनाना होता है जिसका नाम होता है साइट मैप। तो आपको blogger के लिए साइट मैप कैसे बनाना, तो यहाँ पर देखेंगे एक वीडियो है H T M L site map for blogger, how to create H T M L site map for blogger. तो दोस्तों अगर आप blogger के लिए पेज में H T M L site map बनाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख लेंगे। उसके बाद हम दोबारा से blogger में आ जाते हैं। दोस्तों इस तरह से आप blogger में जो भी पेज बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं पेज बनाने के बाद होम पेज पर कैसे ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आपको जो आई आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और privacy पॉलिसी पेज को ओपन कर लेंगे। उसके बाद आप सर्च बार में देखेंगे यहाँ पर यूआरएल दिया हुआ है, तो आपको इस यूआरएल को सेलेक्ट कर लें और कंट्रोल प्लस सी से कॉपी कर लें।
कॉपी करने के बाद अगर मैं blogger में नीचे स्क्रॉल करके आता हूं तो आप देखेंगे यहाँ पर फूटर में आपको प्राइवेसी का ऑप्शन दिख रहा है और यहाँ पर अगर मैं क्लिक करता हूं तो कुछ भी नहीं होता। ऐसा क्यों हो रहा है? तो यहाँ पर अभी मैंने कोई भी लिंक ऐड नहीं किया है। ऐसे में आपको यहाँ पर लिंक जो है पहले ऐड करना होगा। तो लिंक हमने पहले से privacy पॉलिसी का कॉपी कर लिया है। अब हमें blogger में आ जाना है। blogger में आने के बाद लेआउट पर क्लिक करेंगे। लेआउट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखेंगे तो पेज का ऑप्शन दिया होगा। तो ऐसे ही आपके भी blogger में दिया होगा। तो यहाँ पर एडिशनल मेनू ऑप्शन दिया हुआ है। blogger में कुछ और नाम हो सकता है लेकिन ऑप्शन सेम होता है। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो प्राइवेसी वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको एडिट कर लेना है। एडिट करने के बाद यहाँ पर हैश को हटा देना है और कंट्रोल we से जो आपने यूआरएल कॉपी किया था यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप सेव पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद आप दोबारा से अपनी blogger की वेबसाइट पर विजिट करेंगे और देखते हैं हमारा जो privacy पॉलिसी का पेज है blogger में ऐड ऐड हुआ है या नहीं। तो इसके लिए हम प्राइवेसी पर क्लिक करते हैं। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो blogger पर पेज है privacy पॉलिसी का वह ओपन हो रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप blogger पर पेज बना सकते हैं। पेज बनाने के बाद उसको blogger के होम पेज पर को जो है blogger के होम पर ऐड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you for watching.